राष्ट्र सर्वप्रथम, राष्ट्र सर्वप्रथम, राष्ट्र सर्वप्रथम, राष्ट्र से ही हम।
राष्ट्र सर्वप्रथम की बात ललित सुमन के साथ कार्यक्रम नेशनल टीवी चैनल कात्यायनी पर आपका स्वागत है।
भारत के उपराष्ट्रपति ने आज पूर्व कैबिनेट सेक्रेटरी प्रभात कुमार द्वारा लिखित public service and ethics a quest for Naitik Bharat का विमोचन किया। इस अवसर पर बोलते हुए उपराष्ट्रपति ने कहा कि वह इस अवसर पर लेखक को शुभकामनाएं देते हैं। इस पुस्तक का विषय आज के समय में अत्यधिक महत्वपूर्ण है, क्योंकि आज के समय में नैतिक मूल्यों का ह्रास हुआ है और भ्रष्टाचार बढ़ा है। यह पुस्तक जनसेवा में सही मार्ग दिखाने में सहायक होगी और इसे एक बार अवश्य पढ़ा जाना चाहिए।
I am very happy to release the book, Public Service Ethics, A Quest for Naitik Bharat by Sri Prabhat Kumarji, published by I C Center for Governance. As the former governor of Jharkhand and as an eminent uh, civil servant who had served the highest level as the Cabinet Secretary to Government of India, Sri Prabhat Kumar has a rich experience of almost fifty years in public service. At the outset, my compliments to the author for his efforts to bring about this book. Friends, the topic chosen by Sri Prabhat Kumarji is indeed very important and pertinent to public discourse. All over the world, there is a growing perception that ethical values are diminishing. Why perception? Nearer to the reality also. Every profession in the economic, social and political arenas, arenas has experienced the ill effects of the erosion of normative principles and values. Even in governance, there is a decline in values, general decline, and many instances of corruption also. We have almost seventy plus years of our experience after independence. The book deals with ethics in governance and in public service and proposes a collective quest for ethical India or Naitik Bharat. That's why I feel that it's an important book to read, to be read.
Because the person who has written this book is known for his integrity, commitment to the cause of the nation, and also who followed ethics during his service in public life.
केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह आज बी एस एफ के सत्तावनवें स्थापना दिवस के अवसर पर जैसलमेर पहुंचे। इस अवसर पर उन्होंने शहीद बी एस एफ सैनिकों को श्रद्धांजलि अर्पित की और सैनिकों को वीरता पदक से सम्मानित भी किया। उपस्थित जनता को संबोधित करते हुए गृह मंत्री ने कहा कि जैसलमेर की वीर भूमि पर मनाया गया यह स्थापना दिवस हमारे आज़ादी के अमृत महोत्सव का स्थापना दिवस है। सीमा सुरक्षा बल को आज़ादी के सौ वर्ष पूरा होने से पहले अपने लक्ष्य तय करने की आवश्यकता है। गृह मंत्री ने भरोसा जताया कि बी एस एफ ऐसा करने में सफल रहेगा।
सत्तावनवां स्थापना दिन और परंपरा के अनुरूप इसकी परेड का दिन है और इसका विशिष्ट महत्व है। महत्व दो दृष्टि से है। एक तो बल की स्थापना पैंसठ में हुई, इसके बाद पहली बार सीमा के जिले में बल का स्थापना दिन बनाने का नरेंद्र मोदी सरकार ने निर्णय किया। स्थापना दिन उसी जगह मन, मनना चाहिए, मनाना चाहिए जहां पर बल के सजग प्रहरी पराक्रम की पराकाष्ठा कर कर देश की सीमाओं को अक्षुण्ण रखते हैं, इसकी सुरक्षा करते हैं। इसलिए मुझे बहुत आनंद हो रहा है कि आज जैसलमेर की वीर भूमि पर ये स्थापना दिन मनाया जा रहा है। और दूसरा, ये स्थापना दिन हमारे आजादी के अमृत महोत्सव के वर्ष का स्थापना दिन। आजादी मिले हुए पचहत्तर साल हुए हैं। हमारे सम्माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने इस वर्ष को अमृत महोत्सव के रूप में मनाने का निर्णय किया है। ये आजादी के अमृत काल में ये तय करना है कि सौ साल के बाद जब देश आजाद होगा तब हम कहां खड़े होंगे, हर दृष्टि से, हर क्षेत्र से हम कहां खड़े होंगे, उसका लक्ष्य तय करने का ये वर्ष है। मैं मानता हूं गृह विभाग और सीमा सुरक्षा बल ने भी आजादी की शताब्दी जब मनाई जाएगी तब सीमा सुरक्षा बल हर क्षेत्र के अंदर, चाहे वो ट्रेनिंग हो और अलग अलग प्रकार से जो सीमा को सुरक्षित करने के नए तौर तरीके अपनाने हैं, हर दृष्टि से अपने लक्ष्य उन्होंने तय करने चाहिए, ऐसा मैं मानता हूं। और मुझे विश्वास है कि पंकज सिंह के नेतृत्व में ये काम सीमा सुरक्षा बल बहुत अच्छे तरीके से करेगा। मैं जब आज यहां पर आया हूं, तो देश भर के पुलिस बल, हमारे सीमा सुरक्षा बल और सीमा सुरक्षा की अलग अलग जगह पर लगे हुए सारे सी ए पी एफ के सी ए पी एफ के जवानों ने, पैंतीस हजार से ज्यादा जवानों ने अलग अलग जगह पर बलिदान दिए हैं। और मुझे कहते हुए गौरव है कि बी एस एफ इसमें सिरमौर है, सबसे आगे है, क्योंकि सबसे कठिन सबसे कठिन सीमाओं की सुरक्षा का दायित्व बी एस एफ को दिया है। आज मैं उस सभी दिवंगत शहीद जवानों को विनम्र भाव के साथ पूरे देश की ओर से, हमारे प्रधानमंत्री जी की ओर से और गृह मंत्रालय की ओर से विनम्र श्रद्धांजलि देकर अपनी बात की शुरुआत करना चाहता हूं। मित्रों, सीमा सुरक्षा बल का जो इतिहास है बहुत गौरवपूर्ण इतिहास है। उन्नीस सौ पैंसठ के युद्ध के बाद इसकी स्थापना का निर्णय किया और उसकी स्थापना के कुछ ही समय के अंदर धीरे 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 सीमा सुरक्षा बल ने अपने आप को व्यवस्थित करा और आज दुनिया का सबसे बड़ा सीमाओं की रक्षा करने वाला बल हमारा सीमा सुरक्षा बल है। इसको हमें बहुत गर्व है। हर भौगोलिक परिवेश के अंदर अहर्निश पराक्रम और उत्कृष्ट सेवा का प्रदर्शन करते हुए सीमा सुरक्षा बल ने अपने देश को सुरक्षित रखा है। मित्रों, आपको मिले एक महावीर चक्र, तेरह वीर चक्र, चार कीर्ति चक्र, तेरह शौर्य चक्र और अगिनत पुलिस मेडल आपके सीमा रक्षण में एक अद्वितीय बल होने का सबसे बड़ी साक्षी भरता है कि ये बल को इतने सारे वीरता के चक्र मिले हैं, वो मेरे लिए भी गौरव है। अटल जी के समय में एक निर्णय हुआ कि एक देश एक बल, देश से जुड़ी हुई सीमाओं के लिए एक बड़ा महत्वपूर्ण फैसला कर कर पूरी होच-पोंछ को समाप्त करने का काम किया गया। एक देश की सीमा पर एक ही बल होगा और उस वक्त बी एस एफ के लिए उचित ही है, वैसे बी एस एफ के लिए सबसे कठिन सीमाओं का चयन किया गया। चार हजार एक सौ पैंसठ किलोमीटर की बांग्लादेश की सीमा और पाकिस्तान की तीन हजार तीन सौ तेईस किलोमीटर की सीमा। हम सब जानते हैं ये दोनों सीमाओं का रक्षा सबसे कठिन होता है, परंतु एक सौ तिरानवे बटालियन और ढाई करोड़ से ज्यादा लगभग दो लाख पैंसठ हजार जवानों का आपका जो मजबूत संगठन है, उसने इस सीमाओं की बहुत अच्छे तरीके से सुरक्षा कर कर अपने आप को साबित करने का काम किया है।
उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने आज पत्रकार वार्ता में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की उत्तर प्रदेश यात्रा व अन्य योजनाओं के संबंध में जानकारी दी। कार्यक्रम में बोलते हुए मुख्यमंत्री ने कहा कि सात दिसंबर को गोरखपुर में हिंदुस्तान उर्वरक के नाम से एक खाद कारखाने का शुभारंभ किया जाएगा। छियालीस सौ करोड़ की लागत से बने इस कारखाने से किसानों को खाद और उर्वरक के लिए किसी दूसरी व्यवस्था पर निर्भर नहीं होना होगा।
उत्तर प्रदेश की दृष्टि से अब तक का सबसे बड़ा निवेश है। उस सपने को साकार होते हुए पूर्वी उत्तर प्रदेश की पांच करोड़ की जनता देख रही है, जिसे पिछली सरकारों ने अपनी नाकामयाबियों के कारण नकार सा दिया था। गोरखपुर में उन्नीस सौ नब्बे में फर्टिलाइजर कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया का एक खाद कारखाना था जो बंद हो गया था। अनेक सरकारें आई, आश्वासन पर आश्वासन दिए गए, लेकिन छब्बीस वर्षों तक उन लोगों ने हमेशा हाथ खड़े कर दिए कि अब यहां पर नए कारखाने की आवश्यकता नहीं है। इसके कारण न केवल अन्नदाता किसान प्रभावित हुआ था, बल्कि सामान्य नागरिकों के जीवन पर असर पड़ा, गोरखपुर के विकास और पूर्वी उत्तर प्रदेश के विकास पर विपरीत असर पड़ा, रोजगार और नौकरी की संभावनाओं पर विराम लगा। अब यह सपना साकार हो चुका है। प्रधानमंत्री मोदी जी ने दो हज़ार सोलह में गोरखपुर के खाद कारखाने का शिलान्यास किया और एक समय सीमा के अंदर यह खाद कारखाना बनकर के तैयार है। सात दिसंबर को प्रधानमंत्री मोदी जी के करकमलों से एक भव्य समारोह में हिंदुस्तान उर्वरक के नाम पर यह नया खाद कारखाना बनकर के तैयार है। यह राष्ट्र को समर्पित होगा। बारह लाख मीट्रिक टन से अधिक यूरिया का उत्पादन यहां से होगा। इसी प्रकार से यह खाद कारखाना केवल यहां पर किसानों को समय पर उर्वरक और रसायन उपलब्ध कराने में, बल्कि ढेर सारी रोजगार की संभावनाओं को आगे बढ़ाने में इसकी एक बहुत बड़ी भूमिका होगी। केंद्र और राज्य सरकार यहाँ के स्थानीय नागरिकों के साथ, सुधीजनों के साथ, भारतीय जनता पार्टी, व्यापारिक संगठनों, सामाजिक संगठनों के साथ और जो यहां से जुड़ी हुई इन समस्याओं के प्रति चिंतित थे, उन सभी संगठनों को अपने साथ जोड़ते हुए प्रधानमंत्री मोदी जी के भव्य स्वागत की तैयारी के लिए हम सब पूरी मजबूती के साथ खड़े होकर के कार्य करेंगे। फर्टिलाइजर का जो कारखाना है वह लगभग छह सौ एकड़ क्षेत्रफल में बना है। फर्टिलाइजर के निर्माण में जो यहां पर पैसा कुल खर्च हुआ है वह आठ हजार छह सौ से छह सौ करोड़ रुपए से अधिक की धनराशि इस पूरे प्लांट पर खर्च हुई है। इसी प्रकार से फर्टिलाइजर के उस पे लगभग एक हजार ग्यारह करोड़ रुपए एम्स के निर्माण में खर्च हुए हैं। और जो हम लोग यहां पर आई सी एम आर का एक सेंटर यहां पर उपलब्ध करवा रहे हैं, इस पर भी लगभग छत्तीस करोड़ रुपए इस पूरे प्रोजेक्ट पर जो यहाँ पे नई लैब्स बनी है, इंटरनेशनल मानक के अनुरूप लैब्स बनी है, इन पर इतना पैसा खर्च हो चुका है। ये पूरे सेंटर सभी संस्थान बनकर के तैयार हुए हैं। ये पूर्वी उत्तर प्रदेश के लिए एक बहुत बड़ी उपलब्धि है। सचमुच प्रधानमंत्री मोदी जी के इस पूरे सकारात्मक अभियान और सकारात्मक सोच का हर व्यक्ति अभिनंदन कर रहा है और सात दिसंबर को उनके स्वागत के लिए पूरी तत्परता के साथ यहां पर आकर के प्रधानमंत्री मोदी जी का स्वागत करेगा। धन्यवाद।
मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने भोपाल के एकतापुरी ग्राउंड में आयोजित निःशुल्क चिकित्सा शिविर समापन समारोह में भाग लिया। इस अवसर पर मुख्यमंत्री ने उल्लेखनीय कार्य करने वाले डॉक्टरों को सम्मानित किया। साथ ही मौके पर दिए गए अपने अभिभाषण में मुख्यमंत्री ने नर सेवा नारायण सेवा के मंत्र का उल्लेख करते हुए चिकित्सा शिविर में शामिल होने वाले डॉक्टरों का धन्यवाद भी किया।
आज भोपाल के बाहर से अलग अलग महानगरों से पधारे हुए हमारे सभी श्रद्धेय डॉक्टर्स, जो आपके इलाज के लिए, चेकअप के लिए यहाँ आए हुए हैं, मैं उनका हृदय से स्वागत करता हूं और उनको धन्यवाद देता हूं। प्रिय बहनों, भाइयों, बेटे बेटियों, नर सेवा नारायण सेवा, सबकी सेवा ही भगवान की पूजा है। और जब सेवा की हम बात करते हैं तो बीमारी में सेवा हो जाए और ऐसे भाई बहनों की सेवा हो जाए जो महंगे इलाज का खर्च उठाने में कठिनाइयां महसूस करते हैं, गरीब, मध्यम वर्गीय, निम्न मध्यम वर्गीय, तो इससे बड़ा पुण्य कुछ हो नहीं सकता। स्वर्गीय भाई साहब कैलाश सारंग जी, चाची जी श्रीमती प्रसून सारंग जी की स्मृति में विश्वास ये सेवा का महायज्ञ जो तुमने किया है, मैं उसका बहुत बहुत अभिनंदन करता हूं। ये अत्यंत प्रशंसनीय काम है, वंदनीय काम है। और मैंने भ्रमण के दौरान देखा, छोटी छोटी चीजों का यहां ध्यान रखा गया है। आधुनिक टेक्नोलॉजी का भी प्रयोग करके कैसे आने वाले पेशेंट्स का चेकअप कराने के लिए आने वाले बहनों और भाइयों का ठीक ढंग से इलाज हो सकता है, उसकी माइक्रो प्लानिंग विश्वास जी और उनकी टीम ने की है। हमारे भाई साहब कैलाश सारंग जी और चाची जी श्रीमती प्रसून जी जहां भी होंगी, वो इस अभियान को देख के सचमुच में बहुत प्रसन्न होंगे और दिल से आशीर्वाद दे रहे होंगे। मैं उनके चरणों में भी प्रणाम करता हूं। रोग मुक्त हो। जितने भाई और बहन यहां चेकअप कराने आए हैं, वो रोग मुक्त हो, प्रसन्न रहें, स्वस्थ रहें और कैलाश जी को प्रणाम करते रहें और विश्वास को आशीर्वाद देते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद। एक प्रार्थना सबसे करूंगा, सेकेंड डोज जिनने नहीं लगवाया हो कोविड का जरूर लगवा लेना, हर एक को लगवाना है। और अगर अगल बगल में आस पड़ोस में कोई रह गया हो तो उसको भी लगवा देना। ओमिक्रॉन हो या बाकी कोई वायरस हो कोरोना का, उससे बचने का सबसे प्रभावी अगर कोई सुरक्षा कवच है तो वो सेकंड डोज है।
दिन देखिए आठ बजे रात्रि, नौ बजे सुबह राष्ट्र सर्वप्रथम की बात ललित सुमन के साथ कात्यायनी टीवी पर।
बाईस वर्षों से प्रकाशित मदर इंडिया पत्रिका, पढ़ते रहें देश दुनिया की खबरों के लिए।
छब्बीसवें वर्ष में आपके लोकप्रिय समाचार पत्र इंडिया दर्पण का प्रवेश। आप भेजते रहें अपने क्षेत्र की खबरें।
और अधिक खबरों के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल Dainik India Darpan को अभी सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।
उत्तर प्रदेश के गाजियाबाद में आज डॉक्टर गिरधारी लाल गोस्वामी की तैंतीसवीं पुण्यतिथि के अवसर पर अखिल भारतीय ज्योतिष संगोष्ठी का आयोजन किया गया। इस अवसर पर देश विदेश से प्रकांड विद्वान, ज्योतिष विशेषज्ञ व ब्राह्मणों को संस्था द्वारा सम्मानित किया गया। आपको बता दें कि डॉक्टर गिरधारी लाल अपने समय के बहुत बड़े संस्कृत और कर्मकांड के विद्वान थे और उन्हें देश विदेश के कई राष्ट्रीय व अंतर्राष्ट्रीय अलंकारों से सम्मानित किया गया था। उनके नाम पर दिल्ली सरकार द्वारा प्राच्य विद्या अनुसंधान केंद्र की स्थापना भी की गई है। इस अवसर पर कार्यक्रम में विद्वानों ने उपस्थित जनता को संबोधित किया।
मैं इतने चैनलों के बाद में आज तक रिकॉर्ड बताऊं, नौ चैनल चलाने का मैं किसी मिनिस्टर के यहाँ नहीं गया, किसी मिनिस्टर, क्योंकि वो लगाते हैं ना ऐसे ऐसे धोती भी उठा के देखते कहीं कुछ छुपा नहीं, मैं कभी नहीं गया। सी ई ओ रह करके चैनल का सी ई ओ, न्यूज चैनल का सी ई ओ की आप समझ सकते ताकत क्या, मैं कभी नहीं गया। आचार्य जी जानते, आचार्य जी जानते। तो हम अपनी उस निष्ठा को, उस करुणा को, उस बात को समझ करके कहीं ना कहीं जो गरीब हो उसका भी कल्याण करे, जो अमीर हो उसका भी कल्याण करे, तब ये ज्योतिष, वो विद्या, वो राष्ट्र गुरु जो कहते हैं ना, विश्व गुरु, तब आपके ऊपर तो है ये सब कुछ। उस विद्या का पालन करें। आप सब लोगों को प्रणाम है। पूज्य आदरणीय गोस्वामी डॉक्टर गोस्वामी गिरधारी लाल जी के साथ थैला लेकर के, इंदिरा गांधी जी से लेकर के बलराम जाखड़, राजेंद्र वाजपेयी, शीला कौल, कहाँ कहाँ नहीं मैं थैला लेके घूमता था उनके साथ में, आप जानते हैं, थैला लेके घूमता था उनका, कभी पादुका उठा ली, कभी मैं तो उस जमाने को हूँ। आप सबको प्रणाम करता हूँ और केवल उस निष्ठा आज भी टकटकी लगा के देखता हूँ, जैसे आदरणीय जयप्रकाश जी ने, जैसे आदरणीय आचार्य जी ने और आप लोगों ने घोषणाएं की और वो फलीभूत हुई। वो ज्योतिष है, वो विज्ञान है और उस विज्ञान को, उस ज्योतिष को पुनर्जीवित करने के लिए आप सब लोग हैं, आगे बढ़ें। समय आपका इंतजार कर रहा है और अगर नहीं बदलेंगे तो वही समय कहीं न कहीं हमें उठा करके बाहर फेंक देगा। धन्यवाद, प्रणाम करता हूं, नमस्कार।
का पीरियड निर्धारित किया ईसा से शताब्दी से पहले, ढाई हजार साल पहले। महाबुद्ध को ढाई हजार साल हुए, महावीर को ढाई हजार साल हुए, अंदाजन ये कैलेंडर चल रहा है। इस्लाम को चौदह सौ साल हुए। इस्लाम में चंद्रमा को मानते हैं, सूरज को मानते नहीं है, इसलिए उनका भी जो कैलेंडर है अनसाइंटिफिक है। हर साल फिक्स है, अश्विनी नक्षत्र आएगा। अभी चौदह तारीख को क्या आने वाला है? चौदह तारीख गीता जयंती को, कौन से नक्षत्र में आएगी? अश्विनी नक्षत्र में। आप कैलेंडर उठा के देखिए पिछले सौ साल का, हमेशा से जो गीता जयंती आएगी वो अश्विनी नक्षत्र में आएगी। वो टाइम डेट फिक्स है, ये किसी को समझ नहीं आया। इसीलिए कृष्णमूर्ति ने क्या काम किया, उसने सूरज को मुख्य मानकर जिस राशि में आता है तो तीन नक्षत्र है उसके केतु के, कौन सा? अश्विनी, मघा और और मूला। ये नक्षत्र ये कब कब आते हैं? तो किस राशि में आएंगे? मेष राशि में आएंगे। दूसरा नक्षत्र कब आएगा? सिंह राशि में आएगा। तीसरा नक्षत्र कब आएगा? धनु राशि में आएगा। तो मान लीजिए कोई घटना घटनी है रूलिंग प्लेनेट के हिसाब से, तो वो नक्षत्र बताएगा, तीन नक्षत्र बता रहा है, लेकिन रूलिंग प्लेनेट में जो नक्षत्र अगर होगा तो इन तीन तीन तारीखों में से एक तारीख को निर्धारित करेगा। इसलिए कि एक नक्षत्र की एक राशि होती है और चार चरण का एक नक्षत्र होता है, तो नौ नौ चरण की एक राशि होती है। इस फार्मूले से ये सारा चौथा चला, कैलेंडर चला, पंचांग चला। ये डेटें हमारी फिक्स है। आप चाहें तो आप पंचांग छाप सकते हैं, जो मैंने बताया पंचांग छापो, आप सारे छाप सकते हैं। इसलिए ग्रेगोरियन कैलेंडर को मत मानिए, तिथि को लेके चलिए। श्राद्ध करते हैं तिथि के हिसाब से। और जब वही बात होगी तो जूलियस सीजर आया, उसने जुलाई जोड़ दिया, अगस्त आया अगस्त जोड़ दिया, तो हालत किसकी खराब हुई? फरवरी की। तो उसने जब जूलियस सीजर के बाद अगस्त आया, उसने कहा भाई कैलकुलेशन करी है तो साल गलत है, तो उसने कहा भाई मैं तो इकतीस दे लूँगा। उन्होंने कहा no no I am not junior than Julius Caesar. उसके भी इकतीस, उसके भी इकतीस, फरवरी और होगी अट्ठाईस की। तो ये बताइए जो जो न्यूमरोलॉजी करते हैं वो उनतीस फरवरी का एक आदमी का क्या भविष्यवाणी करेंगे? चार साल के बाद आएगी। अब ये बताइए कि हम वो न्यूमरोलॉजी करते हैं तो उनतीस फरवरी की क्या न्यूमरोलॉजी करेंगे हम? क्या न्यूमरोलॉजी है? हैं? अगस्त के इकतीस है, जुलाई के इकतीस है, क्या क्या न्यूमरोलॉजी है? तो इसलिए झूठा विज्ञान है, ये विज्ञान नहीं है। ठीक है, हम उसकी इज्जत करते हैं, हम उसको सम्मान दिया, लेकिन विज्ञान की दृष्टि से गलत है।
गोवा के लोगों का पानी ठीक करूंगा। कोई नेता ये नहीं कहता कि मैं गोवा के युवाओं को रोजगार दूंगा। सब नेता लगे हुए हैं, इस पार्टी से अलायंस करेंगे, उस पार्टी में छोड़ के जाएंगे, इस पार्टी, सारी गंदी राजनीति चल रही है। It's all dirty and ugly, सब कुछ गंदा चल रहा है राजनीति के अंदर। लेकिन दूसरी तरफ एक और नई पार्टी आई है, आम आदमी पार्टी। आम आदमी पार्टी में हम गोवा के, जब भी हम बात करते हैं, हम गोवा के विकास का प्लान बना रहे हैं। मैं पहली बार आया, मुझे पता चला कि लोगों के बिजली के बिल बहुत आ रहे हैं, गोवा के अंदर पावर कट बहुत लगते हैं, बिजली जाती है, कई कई घंटे के पावर कट लगते हैं। हमने दिल्ली में इसको ठीक किया, तो हमने पहली गारंटी दी कि हमारी सरकार बनेगी तो हम बिजली मुफ्त करेंगे जैसे दिल्ली में की, और चौबीस घंटे बिजली देंगे। हमने दूसरी गारंटी दी कि हम युवाओं को रोजगार देंगे और जब तक रोजगार नहीं मिलता हम उनको बेरोजगारी भत्ता देंगे। हमने तीसरी गारंटी दी, हर आदमी चाहता है कि मैं तीर्थ यात्रा करके आऊं। आपकी जानकारी के लिए बता दूं, बड़ी खुशी की बात है, अभी परसों, डे बिफोर यस्टरडे, दिल्ली से पहली ट्रेन दिल्ली के लोगों को लेके दिल्ली से अयोध्या गई है रामचंद्र जी के दर्शन करवाने के लिए। गोवा में होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? गोवा में आम आदमी पार्टी की सरकार बनेगी, आपको अपने भगवान के दर्शन कराने के लिए हम तीर्थ यात्रा करवा के लेके आएंगे। चौथी गारंटी हमने अपने गोवा के टैक्सी के भाइयों के लिए दी, और आज मैं महिलाओं के लिए पांचवी गारंटी का ऐलान करके आया हूं। तो आम आदमी पार्टी गोवा के लोगों के विकास के लिए पूरा प्लान तैयार कर रही है कि हमारी सरकार बनेगी हम क्या करेंगे, पूरा प्लान तैयार कर रहे हैं हम लोग। तो आज मैं महिलाओं के लिए ऐलान करता हूं कि हमारी सरकार बनेगी, गृह आधार योजना, am I right, that's the name, गृह आधार योजना जो अभी डेढ़ हजार रुपया मिलता है, इसको हम बढ़ा के ढाई हजार रुपया महीना करेंगे। दूसरा, जिन महिलाओं को गृह आधार योजना नहीं मिलती, एक परिवार में एक ही महिला को मिलती है, हाउसवाइफ को मिलती है, आपकी बेटी है, आपकी माँ है, और दूसरी महिलाएं जो अठारह साल से ऊपर की उम्र की महिलाएं जिनको गृह आधार योजना नहीं मिलती, उन सबको एक हजार रुपए हर महीने उनके अकाउंट में डाला जाएगा। अगर हमारे हर महिला की जेब में हजार रुपए होंगे तो वो क्या क्या नहीं कर सकती। वो बड़ा फ्रीडम महसूस करेगी, वो इंडिपेंडेंस महसूस करेगी, वो एम्पावरमेंट महसूस करेगी। मैं समझता हूं कि अब हम जो हर महिला की जेब में हजार रुपए डालने जा रहे हैं, this is going to be perhaps the biggest and most effective women empowerment program in the world, not just in India. पूरी दुनिया का यह सबसे सबसे बड़ा महिला सशक्तिकरण कार्यक्रम होगा।
अब वक्त है देश दुनिया की धड़ाधड़ दस खबरों का। भारत में एक दिन में कोविड उन्नीस टीके की एक करोड़ से अधिक खुराक दी गई।
सी जे आई रमन ने कहा, अदालतों में जाने का विकल्प अंतिम उपाय होना चाहिए। इलाहाबाद उच्च न्यायालय ने पूर्व विधायक की जमानत याचिका खारिज की। मुंबई में एम एस आर टी सी की हड़ताल जारी, दो सौ पैंतालीस और कर्मचारियों को किया गया निलंबित। शिमला के मुख्यमंत्री ने नई दिल्ली में स्वर्णिम हिमाचल कला महोत्सव का शुभारंभ किया। पंजाब के मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी ने परिवार सहित बगलामुखी मंदिर में पूजा अर्चना की। दिल्ली में भी ओमिक्रॉन की दस्तक, तंजानिया से लौटा व्यक्ति पाया गया संक्रमित, एल एन जे पी अस्पताल में भर्ती। दिल्ली में बदला मौसम का मिजाज। मौसम विभाग के मुताबिक दिल्ली का अधिकतम तापमान सामान्य से दो डिग्री छब्बीस दशमलव आठ डिग्री सेल्सियस व न्यूनतम तापमान भी सामान्य से दो अधिक ग्यारह डिग्री सेल्सियस रहा। पौंडुचेरी में तत्काल प्रभाव से कोरोना टीकाकरण हुआ अनिवार्य, सरकार ने जारी किए आदेश। दिल्ली में डॉक्टरों की हड़ताल दूसरे दिन भी जारी, सोमवार से इमरजेंसी सेवा भी बंद करने की दी चेतावनी।
राष्ट्र सर्वप्रथम की बात ललित सुमन के साथ कार्यक्रम में हम आज आपसे विदा लेते हैं। राष्ट्र सर्वप्रथम, वंदे मातरम, जाग उठा है भारत।
राष्ट्र सर्वप्रथम, राष्ट्र सर्वप्रथम, राष्ट्र सर्वप्रथम, राष्ट्र सर्वप्रथम।
से ही हम।